हेलो गाइस, तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है इसमें हमें दे रखा है convex lens forms a real image 16 mm long on a screen. If the lens is shifted to a new position without disturbing the object or the screen, then again a real image of the length 81 mm is formed. The length of the object must be. और यहाँ पे हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं। तो जो ये क्वेश्चन है ये आ रखा है डिस्प्लेसमेंट मेथड के टॉपिक से। तो कि डिस्प्लेसमेंट मेथड का टॉपिक है उसमें हमें दे रखा होता है एक फॉर्मूला। ऑब्जेक्ट ये होती है गाइस हमारी height of the object is equal to root I one into I two. यहाँ पे जो हमारा आई वन है वो हमारी लेंथ है फर्स्ट इमेज की, और आई टू है ये हमारी है लेंथ सेकंड इमेज की, और ओ है यहाँ पे हमारा लेंथ ऑफ द ऑब्जेक्ट. तो गाइस बस अब हमने इसमें अपनी वैल्यूज़ रख देनी है। आई वन की जगह रख देंगे सिक्सटीन एम एम और आई टू की जगह रख देंगे एट्टी वन एम एम। तो जो हमारा ऑब्जेक्ट की लेंथ आ रही है वो आ रही है थर्टी सिक्स एम एम। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन के लिए सेकंड ऑप्शन होगा वो सही होगा। और अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछेगा। Thank you guys.